हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग? I hope बहुत अच्छे होंगे और क्लासेस को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम लोग most important 43 क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं, तो बच्चों क्लास में लास्ट तक बने रहिएगा क्योंकि सारे प्रश्न आपके चुनिंदा हैं। आज आपका पहला प्रश्न है, राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार कौन सा है? आपको बताना है राज्य का सबसे छोटा पक्षी विहार किस जिले में है, किस जिले में है आपको ये बताना है और ये आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आपके सामने ऑप्शन है, आ, पहला है एटा, दूसरा है मैनपुरी, तीसरा है भोगांव और चौथा है महोबा। ये आपके सामने चार ज़िले हैं, इसमें से कोई एक ज़िला है जिसमें यूपी का सबसे छोटा पक्षी विहार है। सबसे बड़ा पक्षी विहार आप सभी को पता है लाख भौसी है जो कि कन्नौज में है, लेकिन आज आपको सबसे छोटा पक्षी विहार कौन से ज़िले में है ये बताना है। तो मैंने आप लोगों को बताया था पटना सबसे छोटा पक्षी विहार है जो कहाँ है, एटा में। पटना कहाँ है बच्चों? एटा में है। समस पक्षी विहार किस ज़िले में है? डिटेल क्लास में ये पढ़ाई हूँ तो ये फैक्ट आप लोगों को याद होना चाहिए। समस पक्षी विहार किस ज़िले में है बच्चों? पहला है मैनपुरी, दूसरा है पीलीभीत, तीसरा है जौनपुर और चौथा है महोबा। most important question है बच्चों, आयोग ने पूछा हुआ है, दीजिएगा जवाब। समन आप सभी को मैंने बताया था कहाँ है, मैन। समन मैनपुरी में है, ऑप्शन नंबर पहला ही सही है। रायबरेली में स्थापित पक्षी विहार का नाम क्या है? आपको बताना है वो कौन सा पक्षी विहार है जो रायबरेली में है, और ये भी डिटेल क्लास में पढ़ाई हूँ, बताएंगे आप लोग, गलती ना हो। पहला ऑप्शन है नवाबगंज, दूसरा है पार्वती अर्गा, तीसरा है समसपुर और चौथा है उपरोक्त में से कोई नहीं। वेरी इजी और बिल्कुल कॉमन सेंस का है, क्योंकि नवाबगंज उन्नाव में है, पार्वती अर्गा गोंडा में है, बताई हूँ। समसपुर ही आपका रायबरेली में है, याद रखिएगा समसपुर। राज्य के प्रतापगढ़ में स्थापित पक्षी विहार का क्या नाम है? वो पक्षी विहार कौन सा है जो प्रतापगढ़ जिले में है? आपको बताना बच्चों, पहला है सांडी, दूसरा है पार्वती अर्गा, तीसरा है सरसई और चौथा है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो आसान है, आप सभी को पढ़ा चुकी हूँ तो बिल्कुल दिक्कत नहीं होगा। सांडी तो नहीं होगा चूँकि ये हरदोई में है, पार्वती अर्गा गोंडा में है, सरसई भी नहीं है, आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर पक्षी विहार है प्रतापगढ़ में। ओखला पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में है? most important बच्चों, ये सब आयोग का पूछा हुआ है, खास करके आर ओ आर ओ के लिए क्लासेस most important है। पहला ऑप्शन है कानपुर, दूसरा है गाजियाबाद, तीसरा है लखनऊ और चौथा है गौतम बुद्ध नगर। बताएंगे ओखला पक्षी विहार उत्तर प्रदेश के किस जिले में है, और ये भी आपके लिए most important है, याद रहे। आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो है आपका दूसरा, यानी कि आपका है ये गाजियाबाद। अच्छा, गाजियाबाद नहीं होगा बच्चों, गौतम बुद्ध नगर, सॉरी गौतम बुद्ध नगर, जिसको कहते हैं ग्रेटर नोएडा, जिसको ग्रेटर नोएडा भी कहते हैं। यहाँ पे है आपका, अ, ओखला पक्षी विहार।
गौतम बुद्ध नगर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज्य में मक्के का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? कौन सा जिला है जहां उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा मक्के का उत्पादन होता है? पहला है उन्नाव, दूसरा है रायबरेली, बरेली, तीसरा है मेरठ और चौथा है बहराइच। चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको बताना है वो कौन सा जिला है जहां उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा मक्के का उत्पादन होता है। इंडिविजुअल इस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस क्षेत्र में कौन सा चीज़ उत्पादन ज़्यादा होता है, चाहे वो हैंडमेड हो या आपका कृषि हो। तो याद रखेंगे बच्चों ऑप्शन नंबर फोर सही है, बहराइच, यहाँ पे मक्के का उत्पादन ज़्यादा होता है। उत्तर प्रदेश में चने का सर्वाधिक उत्पादन किस जिले में होता है? ये क्वेश्चन भी देखिए बच्चों इंपॉर्टेंट है, खाद्यान्न से है। पहला है मेरठ, दूसरा है रायबरेली, तीसरा है झांसी और चौथा है मथुरा। आपको बताना है उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला है जहाँ पे चने का उत्पादन बड़े पैमाने पे होता है। तो इसका उत्तर हो जाएगा आपका झांसी। झांसी आप सभी जानते हैं बुंदेलखंड का इलाका जहाँ पानी कम है तो वहाँ पे ऐसे फसल उत्पादन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य में जौ की प्रति हेक्टेयर खेती सर्वाधिक किस जिले में होती है? कौन सा जिला है जहां प्रति हेक्टेयर खेती जौ की बहुत ज़्यादा होती है? पहला मैनपुरी, दूसरा है मुरादाबाद, तीसरा है एटा और चौथा है झांसी। चार ऑप्शन है बच्चों आपके सामने और आपको बताना है कि कौन सा है जो सही है। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा? एटा। एटा जो है यहाँ प्रति हेक्टेयर जौ की खेती का जो है देखने को मिलता है, ज़्यादा उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके सामने आ चुका है। राज्य का गन्ना उत्पादन में भारत में कौन सा स्थान है? यानी कि आपका जो यूपी है इसका इंडिया में गन्ना उत्पादन में कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चतुर्थ? चार ऑप्शन आपके सामने है और आप सभी को पता है कि यूपी जो है ये गन्ना उत्पादन में प्रथम स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन भी शानदार है। राज्य का चावल उत्पादन में देश में कौन सा स्थान है? इंडिया में कौन से स्थान पे आता है यूपी चावल के उत्पादन में? पहला है प्रथम, दूसरा है द्वितीय, तीसरा है तृतीय और चौथा है चतुर्थ। बताएंगे बच्चों कौन से स्थान पे है आपका उत्तर प्रदेश चावल के उत्पादन में और वो भी इंडिया में। तो याद रखेंगे दूसरा स्थान है, जो कि पहले स्थान पे आपका पश्चिम बंगाल है, द्वितीय स्थान पे आपका यूपी है। लेकिन प्रति हेक्टेयर उत्पादन चावल और गेहूं दोनों का पंजाब करता है, ये बात भी याद रखिएगा। गन्ना में शर्करा के मामले में राज्य का देश में कौन सा स्थान है? यानी कि अगर बात करें उत्तर प्रदेश की तो गन्ने में जो मिठास होता है, जो शर्करा होती है, जो चीनी पड़ने की मात्रा होती है, उसके आधार पे उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? पहला, दूसरा, तीसरा या चौथा? चार ऑप्शन आपके सामने है। तो याद रखेंगे बच्चों शर्करा के आधार पे गन्ने में जो है ये दूसरे स्थान पे है, जो कि शर्करा सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र के गन्ने में पाया जाता है, इसलिए हम इसमें पहले स्थान पे नहीं है बल्कि दूसरे स्थान पे है शर्करा के आधार पे।
राज्य में सर्वाधिक महत्वपूर्ण किस नकदी फसल का उत्पादन किया जाता है? ये तो कॉमन सेंस का है। अगर ज़रा भी आप ग्रामीण फील्ड, फील्ड से बिलोंग करते हैं या आप थोड़ा भी यूपी के बारे में जानते हैं तो आप सभी को पता है उत्तर प्रदेश में कौन सा नकदी फसल है जो बड़े पैमाने पे उगाया जाता है। मूंगफली, गन्ना, सरसों या कपास। तो ये आपका ऑप्शन नंबर जो सही है वो दो। और ये तो मेरे सभी बच्चों को पता है, गन्ना है जो सबसे ज़्यादा उत्पादन किया जाता है इन नकदी फसलों में। राज्य के किस जिले में पुष्प इत्र बनाया जाता है? कौन सा जिला है जहां फूलों से इत्र बनाया जाता है, यानी कि सेंट बनाया जाता है या परफ्यूम बनाया जाता है? और इसका उत्तर भी मेरे सभी बच्चों को पता है, वो है आपका महोदया नगरी, जिसे महोदया श्री कहा जाता है। और ये महोदया श्री या महोदया नगरी है आपका कन्नौज, इसे इत्र नगरी भी कहा जाता है। संपूर्ण भारत में नौ आदर्श पुष्पोत्पादन केंद्रों में से एक राज्य के किस जिले में स्थापित है? आपको बताना है टोटल भारत में नौ पुष्प उत्पादन के क्षेत्र हैं या केंद्र हैं, इनमें से कौन सा केंद्र है जो उत्तर प्रदेश में है? <coughs> क्या कानपुर में है, क्या गाजियाबाद में है, क्या लखनऊ में है, क्या गौतम बुद्ध नगर में है? तो याद रखेंगे बच्चों, ये है आपका ऑप्शन नंबर थ्री, यानी कि लखनऊ, यानी कि राजधानी में है। राज्य में अफीम की खेती किस जिले में की जाती है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, राज्य में कौन सा जिला है जिसमें अफीम की खेती की जाती है? अफीम आप सभी को पता है बहुत ही खतरनाक मादक मादक पदार्थ होता है। पहला है कानपुर, दूसरा है गाजियाबाद, तीसरा है लखनऊ और चौथा है बाराबंकी। बताएंगे बच्चों कौन सा जिला है जहां राज्य में अफीम का उत्पादन किया जाता है? और ये है आपका बाराबंकी, ऑप्शन नंबर जो फोर है ये बिल्कुल सही है, बाराबंकी। आलू निर्यात जोन किस जिले में है? most important question, आलू निर्यात जोन कौन से जिले में है? पहला ऑप्शन है आगरा, दूसरा है उन्नाव, तीसरा है कन्नौज और चौथा है इटावा। बताएंगे बच्चों कौन से जिले में है आपका आलू निर्यात जोन? और ये भी आपके लिए most important है क्योंकि आयोग ने इसको पूछा हुआ है। ये है आपका आगरा, आ से आगरा, आ से आलू का निर्यात जोन, ऑप्शन नंबर पहला सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, वर्ष 2012 की पशु जनगणना के आधार पर कुल पशु संख्या में राज्य का देश में कौन सा स्थान है? आपको बताना है कि 2012 में जो पशु जनगणना हुआ था उसके आधार पे पशुओं की संख्या के आधार पर राज्य का कौन सा स्थान है। और ये भी एकदम कॉमन सेंस का है, जो कि मैदानी बेल्ट है। मैदानी बेल्ट में पशु ज़्यादा रखे जाते हैं और आपको पता है कि यूपी मैदानी बेल्ट में सबसे बड़ा राज्य है, क्योंकि आप बाकी जो राज्य बड़े हैं जैसे कि राजस्थान वो आपका रेगिस्तानी है और दूसरा महा मध्य प्रदेश वो पहाड़ी है, तीसरा महाराष्ट्र वो पठारी है। तो सबसे ज़्यादा एक तरीके से कहेंगे तो पशु कहाँ होंगे? यूपी में। तो ये कौन सा स्थान होगा? प्रथम, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है।
2021 की पशु जनगणना के आधार पर राज्य में कुल पशुधन की संख्या कितनी है? संख्या में तो हम पहले स्थान पे आए हैं, आपको पता है, लेकिन संख्या है कितनी, ये लेटेस्ट आपका पशु जनगणना आया है। पहला ऑप्शन है आपका सड़सठ दशमलव आठ मिलियन, दूसरा है छप्पन दशमलव आठ मिलियन, तीसरा है चालीस दशमलव छः मिलियन और चौथा है सैंतीस दशमलव चार मिलियन। बताएंगे इसमें से कौन सा संख्या है जो उत्तर प्रदेश में पशुधन को बता रहा है। तो याद रखेंगे टोटल जो पशुधन है वो है यूपी में आपका सिक्सटी सेवन पॉइंट एट प्रतिशत दो हज़ार इक्कीस की जनगणना के अकॉर्डिंग। उत्तर प्रदेश में sixty seven point eight million पशुधन है और फिफ्टी, आप देखें fifty six point eight million पशुधन के साथ राजस्थान दूसरे स्थान पे है, यानी कि आपका यूपी पहले स्थान पे है और दूसरे स्थान पे आपका राजस्थान है, वहाँ पे पशुपालन बहुत ज़्यादा है। इसके बाद अगर आप बात करें तो मध्य प्रदेश में देख लीजिए आपका चालीस दशमलव छः मिलियन, अ, जो है पशु हैं और चौथे नंबर पे बात करेंगे तो ये बंगाल है जहाँ सैंतीस दशमलव चार मिलियन पशुधन है। अगर पशुधन की संख्या के आधार पर राज्यों का क्रम पूछे बच्चों तो UP, Rajasthan, Madhya Pradesh and then आपका होगा पश्चिम बंगाल। तो ये इसको याद रखिएगा, बहुत ही शानदार है। नेक्स्ट देखिए, देश में दुग्ध उत्पादन में राज्य का कौन सा स्थान है, यानी कि इंडिया में हमारा जो राज्य है उत्तर प्रदेश, ये दूध उत्पादन में कौन से स्थान पे आएगा। तो कॉमन सेंस है, आप सभी को पता है कि सबसे ज़्यादा पशुधन है तो सबसे ज़्यादा दुग्ध उत्पादन भी होगा, तो इसमें तो रटना ही नहीं है बच्चों, आप सभी को पता है पहला ही होगा। उत्तर प्रदेश 2023 में देश में मांस उत्पादन में किस स्थान पर पहुंच गया है? 2023 में मांस के उत्पादन में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो पहले में है प्रथम, दूसरे में है द्वितीय, तीसरे में है तृतीय और चतुर्थ में है मतलब चार। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। आपको बताना है कि देश में मांस उत्पादन में कौन सा स्थान है यूपी का। तो 2023 में यूपी का प्रथम स्थान है बच्चों, याद रखिएगा। मांस उत्पादन की बात करें, पशुधन की बात करें, दूध उत्पादन की बात करें, सब में यूपी जो है वो प्रथम स्थान पे है। देखिए पहले आ, मतलब जो है पहले पहला ही उत्तर सही है। पहला क्या है, पहला क्यों है? क्योंकि मांस का सबसे बड़ा उत्पादक उत्तर प्रदेश है, जो कुल मांस का तेईस प्रतिशत अकेले उत्पादन करता है हंड्रेड परसेंट में से। इसके बाद जो बात आती है वो पश्चिम बंगाल की है, जो मांस उत्पादन में दूसरे स्थान पे है और ये बारह परसेंट योगदान देता है, यानी कि हमसे लगभग आधा। इसके बाद बात करेंगे आंध्र प्रदेश की, जो तीसरे स्थान पे आता है और कुल सात प्रतिशत उत्पादन करता है, यानी कि ये भी लगभग आधा हो जाता है पश्चिम बंगाल का। तो सबसे ज़्यादा यूपी, उसके बाद पश्चिम बंगाल और फिर आपका आंध्र प्रदेश। ये आंकड़े भी याद रखेंगे बच्चों क्रम वाइज, तो लंबे समय तक चीज़ें याद रहेंगी। निम्नलिखित में से क्या उत्तर प्रदेश के लोक नृत्य के बारे में सच है? आपको बताना है लोक नृत्य जो उत्तर प्रदेश का है उसके बारे में क्या सही है। पहला ऑप्शन है चरकुला के नृत्य में एक महिला नर्तकी शामिल होती है जो नृत्य करते समय उसके सिर पर बिजली के डी पैक्स के एक स्तंभ को संतुलित करती है। दूसरा पॉइंट कह रहा है चरकुला राज्य के ब्रज क्षेत्र की कला है। क्या चरकुला ब्रज का है? क्या चरकुला में एक महिला डांसर होती है जो अपने सर पर डी पैक्स का एक स्तंभ को मतलब स्तंभ रखती है और उसको संतुलित करती है, जैसे घड़े को राजस्थान में करते हैं? क्या दोनों बातें सही हैं? ए में है केवल पहला सही है, दूसरे में है केवल दूसरा सही है, सी में है यानी कि तीसरे में है दोनों सही हैं, और डी में है कि कोई भी सही नहीं है। चार ऑप्शन आपके सामने है बच्चों, आपको बताना है चरकुला नृत्य के बारे में कौन सा सही है। ये ब्रजमंडल में होता है, हंड्रेड परसेंट सही है। महिलाएँ करती हैं ये भी सही है, और अपने सर पर वो एक स्तंभनुमा संरचना जैसे रखती हैं, जैसे मटकियाँ कई ठी रखने के बाद बन जाता है, उस तरह की संरचना रखती हैं और उसको बैलेंस करती हैं कि वो गिरे ना। तो दोनों बातें सही हैं बच्चों। नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है? नौटंकी किस राज्य का लोक नृत्य है ये तो सभी को पता है बच्चों, तमिलनाडु, जम्मू कश्मीर, झारखंड, यूपी। तो ये यूपी का है। अगर आपको पता है तो मुझे बताएं, तमाशा कौन से राज्य का लोक नृत्य है? तमाशा। रासलीला किस राज्य का लोक नृत्य है बच्चों? तो पहला ऑप्शन है मध्य प्रदेश, दूसरा है उत्तर प्रदेश, तीसरा है हिमाचल प्रदेश और चौथा है उत्तराखंड। तो आप सभी को इसका उत्तर पता है कि रासलीला आपके उत्तर प्रदेश में बहुत ज़्यादा फेमस है, खास करके आपके ब्रजमंडल में कृष्ण जी के बचपन की कलाएं इसमें दिखाई जाती हैं। कजरी उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में गाया जाता है? आपको बताना है कजरी उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में गाया जाता है। पहला ऑप्शन है सोनभद्र और बांदा, दूसरा है मिर्जापुर और वाराणसी, तीसरा है सोनभद्र और बुंदेलखंड और चौथा है मिर्जापुर और एटा। बताएंगे बच्चों कजरी उत्तर प्रदेश के किस ज़िले में गाया जाता है? तो आप सभी को बताई हूँ कि ये जो है, अ, मिर्ज़ापुर और वाराणसी के क्षेत्र में गाया जाता है बच्चों। ऑप्शन में जो भी हो वो सही हो जाएगा। आयोग जब भी पूछेगा दोनों याद रखिएगा, मिर्ज़ापुर और वाराणसी। कथक किस राज्य का शास्त्रीय नृत्य है? पहला है झारखंड, दूसरा है आंध्र प्रदेश, तीसरा है उत्तर प्रदेश, अ, उत्तर भारत और चौथा है उड़ीसा। तो आप सभी को पता है जो कथक है ये कहाँ का है? ये उत्तर भारत का एक शास्त्रीय नृत्य है जो कि काफ़ी क्षेत्र में फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उत्तर प्रदेश के सबसे लोकप्रिय लोकगीत का क्या नाम है? आपको बताना है उत्तर प्रदेश का एक लोकगीत है जो बहुत ज़्यादा फेमस है। हालांकि उत्तर प्रदेश में बहुत सारे लोकगीत हैं जो फेमस हैं, लेकिन इन चारों में से कौन सा है जो फेमस है? ए है मांग, बी है कजरी, सी है बॉल और डी है बोली। तो इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है बच्चों, आप सभी को पता है कि कजरी ही है इन चारों में जो उत्तर प्रदेश का लोकगीत है। कथक नृत्य किस नवाब के समय सर्वाधिक लोकप्रिय हुआ? आयोग का पूछा हुआ है बच्चों, most important question. कथक नृत्य ने सबसे ज़्यादा विकास किस, अ, नवाब के समय में किया है? पहला ऑप्शन है सफदर जंग, दूसरा है शुजाउद्दौला, तीसरा है वाजिद अली शाह और चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। बताएंगे बच्चों कौन सा ऑप्शन है जो सही हो जाएगा। सबसे ज़्यादा लोकप्रिय कथक नृत्य को किस नवाब ने बनाया है?
ये हैं वाजिद अली शाह। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है। सामाजिक विषयों पर आधारित लोक नृत्य का नाम बताइए जिसकी दो परंपराएं हैं, हाथरस परंपरा और कानपुर परंपरा। बताएंगे बच्चों कौन सा लोक नृत्य है जो सामाजिक विषयों पर आधारित होता है, यानी कि समाज से जुड़ी हुई चीज़ें उसमें दिखाई जाती हैं, जो कि दो परंपराओं में बटा है, हाथरस और कानपुर। पहला है जात्रा, दूसरा है नौटंकी, तीसरा है फागुन और चौथा है बिहू। तो आप सभी को पता है बिहू तो आपके यहाँ का है नहीं और आपका जात्रा भी यूपी का नहीं है, तो आपका क्या हो जाएगा नौटंकी। अगर आपने देखा है नौटंकी तो उसमें कोई ना कोई कहानी, कोई ना कोई पाठ होता है जिसके द्वारा कोई ना कोई सामाजिक बुराइयों को, अच्छाइयों को उजागर किया जाता है बच्चों। तो ऑप्शन नंबर बी सही है आपका। और आपको पता है कि महाराष्ट्र का ही लोक नृत्य है तमाशा भी। चैता, कजरी, बारहमासा, सावन कहाँ गाए जाते हैं? आपको बताना है कि चैता लोकगीत, कजरी लोकगीत, बारहमासा लोकगीत, सावन लोकगीत कहाँ गाए जाते हैं? पूर्वी उत्तर प्रदेश में, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में, उत्तरी उत्तर प्रदेश में या उपरोक्त में से कोई नहीं। आपको बताएंगे, बताना है कि उत्तर प्रदेश के कौन से हिस्से में ये सारे लोकगीत बड़े पैमाने पे गाए जाते हैं। तो ये कौन सा होगा? पूर्वी, पूर्वी उत्तर प्रदेश। अगर पूर्वी दक्षिणी होता तो भी सही हो जाता, क्योंकि दक्षिण के कुछ क्षेत्रों में भी गाया जाता है, तो पूर्वी उत्तर प्रदेश। राज्य दुग्ध परिषद गठन किस वर्ष किया गया? आपको बताना राज्य का जो दुग्ध परिषद है इसका गठन कब किया गया बच्चों? उन्नीस सौ पचहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर या उन्नीस सौ अठहत्तर। सॉरी बच्चों, बताएंगे क्या है जो सही हो जाएगा। तो इसका उत्तर जो है वो है ऑप्शन नंबर दो, यानी कि उन्नीस सौ छिहत्तर। मैं थोड़ा फास्ट कवर कर रही हूँ बिना एक मिनट गंवाए, ताकि आप लोग कम समय में अत्यधिक जानकारी प्राप्त कर सकें और आपका जो सफलता है वो सुनिश्चित हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, खारा जल विद्युत परियोजना किस शहर में है? यूपी के किस शहर में है खारा जल विद्युत परियोजना? पहला है सहारनपुर, दूसरा है बुलंदशहर, तीसरा है कानपुर और चौथा है आगरा। बताएंगे बच्चों खारा जल विद्युत परियोजना किस शहर में स्थित है उत्तर प्रदेश के? तो ये है आपका सहारनपुर में, खारा सहारनपुर जिले में या सहारनपुर में स्थित है। इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे, बार बार रिवीजन भी करते रहिएगा पीछे से, क्योंकि हम कितना भी मेहनत कर लें अगर रिवीजन ना करें तो चीज़ें भूल जाती हैं, कॉन्फिडेंस नहीं आता है। तो सारे प्लेलिस्ट का रिवीजन भी करते रहें समय समय पर। रामगंगा परियोजना उत्तर प्रदेश के कौन से ज़िले में स्थित है? आपको बताना है रामगंगा परियोजना उत्तर प्रदेश के कौन से ज़िले में स्थित है। पहला है बलिया, दूसरा है बिजनौर, तीसरा है आजमगढ़ और चौथा है गोरखपुर। बताएंगे बच्चों, आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, देखते हैं क्या उत्तर देने वाले हैं आप लोग। याद रखेंगे रामगंगा परियोजना उत्तर प्रदेश के बिजनौर जिले में है। ऑप्शन नंबर दो आपका बिल्कुल सही है, बिजनौर।
राज्य में कांच बनाने के लिए योग्य बालू की प्राप्ति की नदियों से होती है, यानी कि कांच बनाने के लिए जिस बालू की ज़रूरत होती है वो बालू कहाँ से मिलता है, आपको बताना है। पहला है सोन चंबल, दूसरा है गंगा सरयू, तीसरा है रामगंगा गोमती और चौथा है गंगा यमुना। बताएंगे कौन से नदियों के रेत से कांच मिट्टी मतलब जो कांच बनाने का काम किया जाता है, कौन से नदियों के बालू से संभव होता है? तो ये है आपका ऑप्शन नंबर फोर, गंगा और यमुना मैदानी बेल्ट की सबसे बड़ी नदियां हैं जहां से इस तरह के बालू प्राप्त होते हैं। राज्य खनिज निगम की स्थापना कब हुई? राज्य खनिज निगम की स्थापना कब हुई बच्चों, आपको बताना है। पहला है तेईस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर, दूसरा है तेईस मार्च उन्नीस सौ पचहत्तर, तीसरा है तेईस मार्च उन्नीस सौ छिहत्तर और चौथा उपरोक्त में से कोई नहीं। चार ऑप्शन आपके सामने बच्चों, बताएंगे कौन सा है जो सही हो जाएगा। और जो आपका सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट, यानी कि तेईस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर में राज्य खनिज निगम की स्थापना की गई थी, तेईस मार्च उन्नीस सौ चौहत्तर। राज्य के किस जिले में यूरेनियम पाया जाता है? most important बच्चों, सावधानी से उत्तर दीजिएगा। राज्य के किस जिले में यूरेनियम पाया जाता है? पहला ऑप्शन है बांदा, दूसरा है चित्रकूट, तीसरा है ललितपुर और चौथा है आपका सोनभद्र। और आप सभी को ये बिल्कुल और बिल्कुल पता है because ये आयोग का कई बार पूछा हुआ है। ललितपुर में पाया जाता है यूरेनियम, याद रखेंगे ललितपुर। पशुओं के रोग निदान तथा बीमारियों की खोज के लिए राज्य में केंद्रीय प्रयोगशाला किस जिले में खोली गई? आपको बताना है कि आपके उत्तर प्रदेश में पशुओं को रोग और बीमारियों से निदान के लिए खोज मतलब जो है राज्य में केंद्रीय प्रयोगशाला किस जिले में खोली गई है? और आपका जो पहला ऑप्शन है वो है कानपुर, दूसरा है आगरा, तीसरा है गोरखपुर और चौथा है लखनऊ। तो पशुओं के रोग निदान और बीमारियों की खोज के लिए राज्य में केंद्रीय प्रयोगशाला जिस जिले में खोली गई है वो है आपका लखनऊ। ऑप्शन नंबर जो फोर है ये आपका सही हो जाएगा। लखनऊ दुग्ध उत्पादन सहकारी संघ लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष में की गई? लखनऊ दुग्ध उत्पादन सहकारी संघ लिमिटेड की स्थापना किस वर्ष की गई है बच्चों, बताएंगे कौन सा ऑप्शन है जो सही है? उन्नीस सौ पंद्रह, उन्नीस सौ सोलह, उन्नीस सौ सत्रह या उन्नीस सौ अट्ठारह। और ये भी आपके लिए शानदार प्रश्न है बच्चों, याद रखेंगे। क्लास को शेयर और लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और क्लास में बने रहना है आप लोगों को। अट्ठारह नहीं होगा, यहाँ पे होना चाहिए उन्नीस सौ सत्रह। उन्नीस सौ सत्रह याद रखेंगे बच्चों, उन्नीस सौ सत्रह में लखनऊ दुग्ध उत्पादन सहकारी संघ लिमिटेड की स्थापना की गई है, उन्नीस सौ सत्रह।
इमारती पत्थर की प्राप्ति किन जिलों से होती है? most important, इमारती पत्थर की प्राप्ति किन जिलों से होती है? पहला है मिर्जापुर चुनार, दूसरा है सोनभद्र चुनार, तीसरा है मिर्जापुर प्रयाग और चौथा है सोनभद्र और बुंदेलखंड। बताएंगे कौन से क्षेत्र से इमारती लकड़ियाँ बड़े पैमाने से प्राप्त की जाती हैं बच्चों, आयोग का पूछा हुआ है और इसका उत्तर है आपका सोनभद्र और चुनार। सोनभद्र और चुनार से मिलता है बच्चों इमारती पत्थर की प्राप्ति। इमारती लकड़ियाँ मैं कहीं क्यों बोल रही हूँ, पत्थर है, इमारती पत्थर। देखते देखते स्क्रीन निगाहें कभी कभी और दिमाग दोनों काम नहीं करता। तो इमारती पत्थर की बात हो रही है, आप सभी को पता होगा चुनार के पत्थर जो हैं वो बहुत ही कीमती हैं। चुनार में बहुत सारे खान हैं जहाँ से तरह तरह के पत्थर निकाले जाते हैं। संगमरमर जैसे पत्थर भी यहाँ से निकाले जाते हैं। उत्तर प्रदेश में महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर किसे माना जाता है? उत्तर प्रदेश का कौन सा नगर है जिसे महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर माना जाता है? पहला ऑप्शन है गौतम बुद्ध नगर, दूसरा है गाजियाबाद, तीसरा है कानपुर और चौथा है लखनऊ। और आप सभी को पता है यूपी का सबसे ज़्यादा पॉल्यूटेड सिटी जहां बहुत ज़्यादा उद्योग धंधे हैं वो है आपका कानपुर। ऑप्शन नंबर जो थ्री है ये बिल्कुल सही है। उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव बनाना कब से आरंभ किया गया है बच्चों, कब से शुरू हुआ है यूपी में वन महोत्सव? आपके सामने है ऑप्शन 1950, 1951, 1952 और 1953। बताएंगे आपके हिसाब से क्या है जो सही हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में वन महोत्सव का आरंभ किस वर्ष में हुआ है बच्चों? ये है ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल सही है, उन्नीस सौ बावन से शुरू हुआ है वन महोत्सव उत्तर प्रदेश में। राज्य में कागज़ का मुख्य केंद्र किस जिले में है? ये भी आपके लिए बहुत ही शानदार प्रश्न है बच्चों। राज्य में कागज़ का मुख्य केंद्र किस जिले में है? पहला है वाराणसी, दूसरा है सोनभद्र, तीसरा है सहारनपुर और चौथा है बुंदेलखंड। ये आपके लिए most important क्वेश्चन है क्योंकि आयोग ने इसको पूछा है। राज्य में कागज़ निर्माण, अखबारी कागज़ या कागज़ की बात करें तो ये सहारनपुर में है। राज्य का कौन सा जिला खेल के सामग्री के लिए प्रसिद्ध है? ये तो आप बिना ऑप्शन बता लेंगे। बरेली है आपका, आगरा है और सहारनपुर है, मेरठ है। तो नो, नो डाउट बच्चों आप सभी को पता है कि खेल की सामग्री के लिए जो जिला प्रसिद्ध है वो है आपका मेरठ। ऑप्शन नंबर फोर सही है। प्रदेश के किस जिले में लकड़ी के खिलौने अत्यधिक बनाए जाते हैं? most important question बच्चों बताएंगे कौन सा जिला है जहां लकड़ी के खिलौने बड़े पैमाने पे बनाए और बेचे जाते हैं। पहला है प्रयाग, प्रयागराज लखनऊ, दूसरा है वाराणसी इलाहाबाद, तीसरा है सोनभद्र और वाराणसी और चौथा है गोरखपुर और बनारस। तो याद रखिए बच्चों, आयोग ने कई बार पूछा है कि लकड़ी के खिलौनों के लिए जो प्रसिद्ध है वो है आपका बनारस और सोनभद्र। बनारस को कई बार इंडिविजुअल भी पूछा गया है, तो बोथ आए तो बोथ, अन्यथा बनारस आपका बहुत ज़्यादा फेमस है, सिंगल दोनों में से कोई भी चलेगा। तो ये रहा आज का 43 most important question बच्चों। क्लास कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। क्लास में उपस्थित रहना बहुत अनिवार्य है क्योंकि ये सारी मेहनत सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए किया जा रहा है। तो आज के लिए इतना ही, thank you.